अगर आपका SD card ये pen drive corrupt हो गया है और आपको उसको बिना format किये उसका data recover करना है तो मैं आपको इसके लिए एक trick बताता हूँ इसके लिए आप सबसे पहले अपने pen drive को अपने PC से connect करो और इसके बाद इस search में जाके CMD type करो अब आप simply इस command prompt को run as administrator कर दो और इसके बाद आप simply इस command को type कर दो यहाँ पर F colon मेरा drive letter show कर रहा है आपके case में ये different हो सकता है जैसे E drive, H drive, G drive आप इसको अपने accordingly change कर सकते हैं अब आप simply enter button पर press करो इसके बाद यह आपकी सारी system files को examine कर लेगा और जो भी issues आ रहे हैं उनको fix भी कर देगा तो definitely इस trick को try करो और ऐसे ही amazing videos के लिए follow your subscribe भी कर लो